बिग बॉस थर्टीन में मिले Sidharth और Shehnaaz और एक दूसरे के लिए सब कुछ बन गए, हमारे लिए सब कुछ बन गए, वो हमारे सुकून बन गए, वो sidnaaz बन गए। Sidharth के साथ ही हैं Shehnaaz, जब से बिग बॉस थर्टीन से वो बाहर आई हैं तब से वो Sidharth के घर पर ही हैं, Sidharth के साथ ही हैं, वो फैमिली हैं। हमेशा Shehnaaz ने Sidharth को अपनी फैमिली बताया और उस चीज़ को निभाया है और ये चीज़ें अब तो बहुत अच्छे तरीके से सभी लोग जानते हैं। हम Fans तो हमेशा से ही ये चीज़ें जानते थे, लेकिन अब इन चीज़ों में कोई भी शक नहीं रह गया है किसी के भी लिए। तो गाइस, Sidharth ने हमेशा Shehnaaz को बहुत ज़्यादा प्रोटेक्ट किया है, हमेशा Shehnaaz का बहुत ज़्यादा ध्यान रखा है, हर छोटी से छोटी चीज़ का, बात का हमेशा ध्यान रखा है। और अब जब Sidharth यहाँ नहीं है लेकिन दे गए हैं अपनी Shehnaaz को कुछ खास, तो क्या है पूरी बात बताएंगे हम आपको अपने इस video में। लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए। तो गाइस, ShehnaazGill ने अभी कुछ ही दिन पहले एक BTS video share किया, हुनरबाज से रिलेटेड ये video था जहां ShehnaazGill ने शूट किया था। वहीं से गाइस कुछ ऐसी पिक्चर्स आई हैं ज-, जिन्हें देखकर Fans बहुत ज़्यादा Emotional हो रहे हैं। ये है कैन, जो कि ShehnaazGill के ड्रेसेस का पूरा पूरा ध्यान रखते हैं, उनके कंफर्ट जोन का पूरा पूरा ध्यान रखते हैं। ये है आदित्य, जो ये देखते हैं कि शूट पर सब कुछ ठीक है या नहीं, ShehnaazGill कंफर्टेबल रहें शूट पर, उस बात का पूरा पूरा ध्यान रखते हैं। और साथ में है कुशाल, जो कि ShehnaazGill के लिए सिलेक्ट करते हैं प्रोजेक्ट्स और उनके लिए बिल्कुल सही रोल चुनना इन्हीं का काम है। तो गाइज़, ये तीनों Sidharth की ही टीम में थे पहले और अब वो Shehnaaz के लिए काम कर रहे हैं। तो इतने मजबूत हम कहेंगे कि टीम Sidharth की थी जो कि अब Shehnaaz की है, और Sidharth इस तरह से अपने ख़ास लोगों को Shehnaaz के लिए छोड़ गए हैं और वो Shehnaaz का पूरा पूरा ध्यान रखते हैं। और हम तो यही कहेंगे कि जिस तरह से इन्होंने Sidharth का ध्यान रखा है, कैन, आदित्य और कुशाल वो अब Shehnaaz के साथ हैं, Shehnaaz का ध्यान रख रहे हैं और ये देखकर हम Fans खुश तो हैं ही, कहीं ना कहीं Emotional भी हैं। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि Sidharth कुछ खास दे गए हैं Shehnaaz को। वेल गाइस, क्या कहना चाहेंगे आप इस बारे में comment करके मुझे ज़रूर बताइएगा। video psnd आई हो तो प्लीज़ like और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को subscribe करके बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thanks for watching guys.